परड़ी के मात्यम से जिन नौजमानों का भुविस अंदकार के चला गया ऐसे साठ लाग लोग है नौजमान अगर साठ लाग बच्चों का ही हम भुविस की चिंता करें और यही इनके परिवार अगर इनके खलाब हो गए तो भार्टी जंता पाड़ी का उत्तब्दे से सफ लें माबापको तीन गुणा साठ लाग एक करोड़ असी लाग और एक करोड़ असी लाग का अगर भाग देते हैं असी लोग सबासी तो हर लोग सबाव में भार्टी जंता पार्टी का दो लाग पच्चे जार बोट कम हो आए है कुछ लिए अगर यही नौजमान उनके प पार्टी जंता पार्टी का सफाया होना निश्यत है इस काम को आगे बढ़ने का काम समाजबादी दो करेंगे और जो चंदा की नाम में बस्तूली हुई है अब तो साफ हो गया है कि एडी सीवियाई इंकम टेक्स मेजिए बाल में पैकेज ले लिजिए एडी सीवियाई इ पैसा मिल गया चंदा मिल गया और वो जाच खतम हो गई ऐसी बसूली शायद दुनिया में किसी लोकतंत देश में नहीं होगी जैसी भाती जंता पार्टी ने करके दिखाई है इसका जवाब भाती जंता पार्टी के बास नहीं है ना भरती का जवाब है ना बसूली का जव नौजवानों ने जो रोजगार खोई है नौजवानों ने जो बैपार खतम हो गया हम उससे सहमत हैं टेक्नोजी से लेकिन कारोवारियों का कारोवार चिंज जाए भविस्ट क्या होगा 10 साल बात हमें उस बात की चिंता करनी है हमें उनलाइन डिजिटल इससे कोई शिकायत नहीं है लेकिन हमारे छोटे कारोवारी का खतम हो जाए सब खतम हो जाए आप बड़े-बड़े उद्द्योग पतियों का तो पैसा माफ कर रहे है पंदे लाग करोड रुपए माफ किया आपने लेकिन अगर हमारा छोटा वैपारी छोटा कारोवारी है दस लाग का भी लोन लेना चाहिए तो क्या फ्री इंट्रेस्ट के साथ है क्या बिना करश के साथ है क्या कोई आप पंदे लाग करोड तो माफ कर रहे हैं लेकिन छोटे कारोवारी के लिए क्या सुबित है आपके पास और समाजवादियों का हमेशा मानना रहा है जब हमारा किसान खुशाल तो हमारा वैपारी भी खुशाल होगा समाजवादी लोग उसी दिशा में काम करकर अपने किसान को खुशाल करेंगे और वैपारी उको स्रक्षा और सम्मान देना लाने का काम समाजवादी लोग करेंगे